जिएंगे कैसे तेरे बिन ओ जाना, जिएंगे कैसे तेरे बिन ओ जाना। हा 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 हा, क्या लिरिक्स थे पवनदीप और अरुणिता की आवाज़ में tere bagairr गाना। दो साल पहले ये गाना आया था और फ्रेंड्स इस गाने को अभी अभी मैंने सुना है तो सोचा कि एक और बार review हो जाए। आरुदीप जैसा कोई नहीं। फ्रेंड्स, हिमेश रेशमिया ने उनको मौके देना छोड़ दिया है, लेकिन भाई मेरा यही प्रयास रहेगा कि आरुदीप को सपोर्ट मिलता रहे, टी सीरीज़ पर वो आए, जी म्यूज़िक कंपनी पर वो आए और फ्रेंड्स हर तरफ आरुदीप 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 ही हो। तो प्लीज़ अंत तक जरूर से बने रहे और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आरुदीप पर वीडियोस आते रहेंगे, उनको सपोर्ट मिले वही हमारा प्रयास रहने वाला है। इस गाने के बारे में बात करें तो क्या कैची लिरिक्स थे। हिमेश रेशमिया ने बड़ी शिद्दत से इसके लिरिक्स लिखे थे। उसके साथ म्यूज़िक की बात करें तो सोलफुल म्यूज़िक था। Arunita kanjilal और pawandeep rajan. फ्रेंड्स, दो साल पहले तब ऐसा लगा था कि हिमेश रेशमिया का दौर वापस आने वाला है म्यूज़िक के जरिए से, लेकिन भाई उसके बाद उन्होंने उनको मौके देना बंद कर दिया था। लेकिन भाई आरुदीप हम आपके साथ हैं। इस गाने के बारे में बात करें तो आरुदीप ने दिल जीत लिया था। जिस हिसाब से Arunita kanjilal गा रही थी, pawandeep rajan गा रहे थे, आज तक ऐसा कोई सिंगर ही नहीं पैदा हुआ जो उन लोगों को मैच कर सके। जी हाँ फ्रेंड्स, बड़ी खूबसूरत तरीके से उन्होंने गाया था, दिल को छू गया था उनका गाना tere bagairr जीने का हौसला किया आंखें भर आई। आहा, मैं तो बहुत बेसुरा गाता हूँ, लेकिन पवनदीप की आवाज़ में जब ये गाना मैं सुनता हूँ फ्रेंड्स दिल को सुकून मिलता है, रूह को शांति मिलती है। तो मैं इतना ही कहना चाहता हूँ हिमेश रेशमिया से कि भाई Arunita kanjilal और pawandeep rajan को दोबारा ले आए, उनको मौके दे ताकि टी सीरीज़ वालों की आँख खुले और वो भी उनको साइन करे। आपकी क्या राय है कमेंट्स में ज़रूर से बताइए, आपको ये गाना कैसा लगा। और हाँ, आरुदीप के अगले गाने पर मैं review करूँ या फिर ना करूँ वो आप बताइए। मिलता है के साथ, धन्यवाद।